तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MP POLICE कांस्टेबल 2023 23 अगस्त 2nd shift का एग्जाम एनालिसिस, जिसकी टाइमिंग है आपकी साढ़े बारह से ढाई बजे। अब ऐसा मत करना फर्स्ट शिफ्ट वाले सेकंड शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस देख रहे हैं फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे हैं कि सर ये क्वेश्चन नहीं आए थे, इसीलिए हम टाइम भी आपको बता देते हैं कि कब से कब तक ये आपका एग्जाम चला है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमको आज के जो प्रश्न भेजे हैं वो राहुल मौर्य जी ने भेजे हैं और इनके छिहत्तर नंबर आए हैं और काफ़ी सारे क्वेश्चन इन्होंने हमारे पास में भेज दिए हैं। आपका भी अगली किसी भी शिफ्ट में एग्जाम है तो आप अपने प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three इस नंबर पर व्हाट्सएप जरूर कीजिएगा एक घंटे के अंदर अंदर अपने नाम के साथ में। ठीक है, वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखना। लास्ट में आपको हम आज के टॉप फाइव स्कोर बताएंगे, साथ ही साथ में इस शिफ्ट का कट ऑफ कितना जा सकता है वो सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना है। साथ ही साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि लगातार बारह सितंबर तक हम आपका एग्जाम एनालिसिस इसी तरह से करवाने वाले हैं। और मामा जी ने घोषणा कर दी ढाई हज़ार वैकेंसी और आपकी mp police की आ सकती हैं अगले महीने, चुनाव से पहले पहले उनकी मतलब कि नोटिफिकेशन आ सकता है, ऐसी घोषणा आज यहाँ पर रैली में की गई है मामा जी के द्वारा। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। आइए देखते हैं जीके जीएस में आज पहला प्रश्न कौन सा आया था। देखिए, तो पहला प्रश्न पूछा गया गेटवे ऑफ इंडिया कहां पर स्थित है? तो मुंबई में स्थित है गेटवे ऑफ इंडिया। चलिए इसके बारे में कुछ जानकारी आपको दे देते हैं। देखिए, तो गेटवे ऑफ इंडिया इसे भारत का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। भारत के मुंबई शहर के दक्षिण में समुद्र तट पर स्थित एक स्मारक है। स्मारक को दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह में अपोलो बंदर मुंबई में ब्रिटिश सरकार के ब्रिटिश सम्राट राजा सम्राट जॉर्ज पंचम के द्वारा और महारानी मैरी प्रथम के आगमन की याद में इसको बनाया गया था। यानी कि जॉर्ज पंचम और मैरी प्रथम यहाँ पर आ रहे थे, उनकी याद में इसको बनाया गया था उनके स्वागत के लिए। हालांकि ये बन नहीं पाया था, उनके आने के बाद में जो है ये पूर्ण हुआ था। ठीक है, इसके वास्तुकार कौन है? तो देखिए, इसके वास्तुकार जॉर्ज विवेट है। उन्नीस सौ तेरह में इसकी शुरुआत की गई और उन्नीस सौ चौबीस में यह पूर्णतः बनकर के तैयार हो गया था। जब वो लोग यहाँ पर भारत में आए थे तो एक कार्डबोर्ड की आकृति बना दी गई थी, कागज़ से ये जो है गेट बना दिया गया था। बाद में उनके आने के बाद में काफ़ी समय बाद उन्नीस सौ चौबीस में जाकर के ये पूरा हुआ था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है अम्ल वर्षा का पीएच मान कितना होता है? तो सबको पता है अम्ल वर्षा का पीएच मान पाँच से छः के बीच में होता है। ठीक है, चलिए देखिए अम्ल वर्षा होती क्या है। तो देखिए, वह वर्षा जिसमें सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड दोनों ही ऑक्सीजन और जलवाष्प के साथ अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि एच टू एस ओ फोर तथा नाइट्रिक अम्ल यानी कि एच एन ओ थ्री बनाते हैं, उसे हम अम्लीय वर्षा या फिर एसिड रेन कहते हैं। ठीक है, पूरा समझ में आ गया ये अम्लीय वर्षा होती क्या है, कैसे बनती है। ठीक है, देखिए इसकी जो सामान्य जो वर्षा जल होता है उसका पीएच मान पाँच से छः के बीच में होता है, लेकिन जब वर्षा की जाती है तो ये पाँच से छः से भी कम हो जाती है, इसलिए इसे अम्लीय वर्षा कहते हैं। आपसे अगर आंसर पूछा जाए तो इसका पीएच मान पाँच से छः के बीच में होता है, ठीक है, आपको आंसर में पाँच से छः के बीच में लगाना है। आगे बढ़ते हैं और आज का अगला प्रश्न देखते हैं, इटली के एकीकरण में सबसे ज़्यादा किसका हाथ था? तो आपको ऑप्शन में ग्यूसेप गैरीबॉल्डी दिया गया होगा, इनको इटली की तलवार भी कहते हैं। देखिए तो इटली के एकीकरण में ग्यूसेप गैरीबॉल्डी, ग्यूसेप मोज़िनी और कैवूर जैसे कई मजबूत नेता आए, उनका काम विश्व इतिहास में अंकित है। ग्यूसेप गैरीबॉल्डी सबसे अधिक सक्रिय नेता हैं जिन्होंने एकीकरण की प्रक्रिया में सहयोग दिया। कैवोर ने अठारह सौ इकसठ में इटली को एकजुट करने के लिए रियल पॉलिटिक को एक उपकरण के रूप में अपनाया था, ठीक है। तो गैरीबॉल्डी का नाम आपको ऑप्शन दिया गया होगा, यही आपका आंसर है। इन्हें जो है इटली की तलवार भी कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर आपके वर्ल्ड हिस्ट्री से काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। हर शिफ्ट में हमको तीन से चार प्रश्न वर्ल्ड हिस्ट्री के देखने को मिल ही रहे हैं, ठीक है। कोई युद्ध हो गया, आज आज भी वर्ल्ड वर्ल्ड हिस्ट्री का ही एक युद्ध पूछा गया है। तो हम कोशिश करेंगे सबसे पहले कल सुबह आपके लिए वर्ल्ड हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट, कुछ इंपॉर्टेंट जो युद्ध हुए हैं, साथ ही साथ में कोई कुछ महान नेता जो हैं, कैसे क्या किसने बनाया, ठीक है। आपका इटली हो गया, जर्मनी हो गया, यहाँ की जो क्रांतियाँ हुई हैं, इनकी वीडियो कल सुबह हम लाने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम इसकी वीडियो लेकर के आएंगे, क्योंकि यहाँ से तीन से चार प्रश्न हर शिफ्ट में देखने को मिल रहे हैं, लगातार एग्जाम एनालिसिस में देख रहे हैं कि ये प्रश्न जरूर आ रहे हैं, ठीक है। तो आज रात में हम ये पूरा काम कर लेंगे और कल सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग, आपकी कल दो शिफ्ट में एग्जाम है, तो कल सुबह आपको साढ़े आठ के आठ या साढ़े आठ के आसपास आपको ये वीडियो देखने को मिल जाएगी और तीन से चार नंबर आपके पक्के हो जाएंगे, ठीक है। अगला बढ़िए, वर्मी कंपोस्ट कौन बनाता है या फिर वर्मी कंपोस्ट किससे बनता है? तो केचुए की मदद से वर्मी कंपोस्ट बनता है। जो केचुए की खाद होती है उसे वर्मी कंपोस्ट कहा जाता है। देखिए तो केचुआ खाद या इसे हम वर्मी कंपोस्ट कहते हैं, पोषण पदार्थों से भरपूर एक उत्तम जैव उर्वरक है। यह केचुआ आदि कीड़ों के द्वारा वनस्पतियों एवं भोजन के कचरे आदि को विघटित करके बनाई जाती है। वर्मी कंपोस्ट में बदबू नहीं होती है, मक्खी और मच्छर भी नहीं बढ़ते हैं तथा वातावरण भी प्रदूषित नहीं होता इस वर्मी कंपोस्ट की मदद से, ठीक है। अब देखिए हमने आपसे कल भी बताया था, कल हमने आपको बताया जिन लोगों का एग्जाम तेईस अगस्त के बाद में है उनको क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। ये कल हमने शाम को वीडियो अपलोड की थी, आप जाकर के देख लेना। हमने आपको बताया था पैटर्न चेंज होगा आज, ठीक है। तो आज काफ़ी कुछ चेंज देखने को मिला है आपके मैथ में और आपके रीजनिंग में। साथ ही साथ हमने आपको बताया था कि ये कृषि वाले प्रश्न आपके बढ़ने की संख्या, ज़्यादा प्रश्न आपके कृषि के पूछे जाएंगे साइंस में, और वही देखने को मिल रहा है चार से पांच प्रश्न आज आपके कृषि पूछी गई है, ठीक है। मानव को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, अगले जिन अगले दो तीन दिन में जिनका एग्जाम है मानव को मत पढ़िए, आप केवल पर्यावरण पढ़ लीजिए और पादप जगत पढ़ लीजिए और कृषि, ये तीन अगर आप पढ़ लेते हैं तो लगभग बारह से तेरह प्रश्न आपके साइंस में आ रहे हैं, इनमें से आप आराम से आठ से दस नंबर बना करके आ जाएंगे, ठीक है ना। तो बस ये तीन टॉपिक आप अच्छे से पढ़ लीजिए। और मैं आपसे एक बार फिर से कह रहा हूँ, जी के जी एस जिसका अच्छा हो गया समझ लीजिए वो अस्सी के आसपास पहुंच जाएगा, अस्सी प्लस पहुंच जाएगा। और अगर जिसका जी के जी एस कमजोर है, मैथ रीजनिंग कितना भी आपका बना रहे, लेकिन आप वही सत्तर और बहत्तर तक ही पहुंच पाएंगे जहां तक सब लोग पहुंच जा रहे हैं। तो कैसे क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए आगे की, उसके ऊपर हमने कल वीडियो बना दी, जाकर के देख लेना। उसको देख करके जाएंगे तो आप आसान आसानी से एट्टी प्लस तक पहुँच जाएंगे, ठीक है।
चलिए, कामाख्या माता का मंदिर कौन सी सदी में बनाया गया था? तो 8वीं से 17वीं सदी तक कामाख्या माता का मंदिर बना था, ठीक है। देखिए, असम के गुवाहाटी में नीलाचल पहाड़ियों पर स्थित कामाख्या मंदिर तांत्रिक प्रथाओं में सबसे पुराने और सबसे प्रतिष्ठित केंद्रों में से एक है। देवी कामाख्या को यह समर्पित है। आपको क्या क्या याद रखना है? असम में स्थित है पहली बात, नीलाचल पहाड़ी, ये पहाड़ियों का नाम याद रखना क्योंकि डीपली प्रश्न आपका व्यापम पूछ रहा है, ठीक है। और किसके लिए फेमस है? तो तांत्रिक प्रथाओं के लिए यह फेमस है, ठीक है। चलिए, यह मंदिर कुलाचार तंत्र मार्ग का केंद्र है और अंबुबाची मेला का स्थल है। अंबुबाची मेला कहाँ पर लगता है? ये प्रश्न आगे बनेगा ही बनेगा, तो ये आपका असम में लगता है, ठीक है। जो एक वार्षिक त्योहार है जो देवी के मासिक धर्म का जश्न मनाता है। संरचनात्मक रूप से मंदिर 8वीं और 9वीं शताब्दी में बना है। बाद में कई पुनर्निर्माण हुए और अंतिम मिश्रित वास्तुकला नीलाचल नामक एक स्थानीय शैली को परिभाषित करती है। मतलब शुरुआत आपकी 8वीं 9वीं शताब्दी में हो गई थी, बनकर तैयार भी हो गया था, लेकिन अंतिम की बात करते हैं तो वो 17वीं सदी में नीलाचल नामक एक वास्तुकला है जिसका निर्माण 17वीं सदी में हुआ था। उसके बाद में कोई निर्माण नहीं हुआ, इसलिए 8वीं से 17वीं सदी तक इसका निर्माण काल माना जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पंडित रविशंकर को कितनी बार ग्रैमी अवार्ड दिया जा चुका है? तो 3 बार पंडित रविशंकर शुक्ल को ग्रैमी अवार्ड मिल चुका है, ठीक है। देखिए, तो उन्हें पूरी दुनिया में शास्त्रीय संगीत में भारत का दूत माना जाता है, ठीक है। भारत संगीत को दुनिया भर में सम्मान दिलाने वाले पंडित रविशंकर को भारत रत्न मिला है, पद्म भूषण मिला है, पद्म विभूषण मिला है, रेमन मैग्सेसे मिला है, 3 ग्रैमी अवार्ड सहित देश विदेश के न जाने कितने पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। तो ये बहुत ज़्यादा पुरस्कार इनके पास में, इसलिए प्रश्न आपसे पूछ लिया है और ये आपको देख करके जाना है कि क्या क्या पुरस्कार इनको दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अजंता और एलोरा की गुफाओं के बीच की दूरी कितनी है? इन दोनों के बीच में कितनी दूरी है? काफी डीपली प्रश्न पूछा है। तो लगभग 100 किलोमीटर, अगर मील में पूछा गया है तो 62 मील इनके बीच की दूरी है। कहीं कहीं पर आपको 105, 103 भी दिया रहता है, अगर आपके ऑप्शन में होगा तो यही इसी के आसपास होगा, ठीक है। इससे मतलब या तो बहुत दूर दूर आपको ऑप्शन दिए गए होंगे, या तो आपको 110, ठीक है, और उसके बाद में 200, 250, 300 ऐसे दिया होगा। तो 100 किलोमीटर के आसपास जो ऑप्शन था वही आपका आंसर था। मील में बात करें तो बासठ मील इनकी बीच की दूरी है। देखिए, तो एलोरा गुफाओं से 100 किलोमीटर लगभग बासठ मील दूर है, जिसमें हिंदू, जैन और बौद्ध गुफाएं हैं जो अजंता के समान काल की, ठीक है। इन दोनों के बीच में 100 किलोमीटर की दूरी है। अजंता और एलोरा को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, मत्स्य उत्पादन में भारत का कौन सा, यानी मछली उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? मछली उत्पादन की क्रांति को क्या कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ये आज का आपके लिए होमवर्क है। सही आंसर है दूसरा स्थान है मत्स्य उत्पादन में भारत का। तो पहले स्थान पर कौन है? तो वही अपना चमगादड़ चीन, चीन जो है वो पहले स्थान पर है। देखिए, समुद्री मछली उत्पादन में भारत में होने वाले कुल मछली उत्पादन में आधे से अधिक का योगदान है। मत्स्य पालन के क्षेत्र में भारत वर्तमान में चीन के बाद दूसरे सबसे बड़ा उत्पादक है। चीन पहले नंबर पर है मत्स्य उत्पादन में, ठीक है। अगला देखिए, शून्य आधारित बजट पेश करने वाला पहला देश कौन सा था? तो पहला देश अमेरिका था जिसने शून्य आधारित बजट पेश किया था। देखिए, तो चालू वित्त वर्ष के बजट के लिए नया आर्थिक आधार तैयार किया जाता है जो पूर्व के वित्तीय वर्ष में संचालित कार्यक्रमों या योजनाओं के आलोचनात्मक मूल्यांकन के आधार पर निर्धारित किया जाता है, ठीक है। शून्य आधार बजटिंग की नई अवधारणा का प्रयोग सर्वप्रथम उन्नीस में अमेरिका के राष्ट्रपति जिमी कार्टर ने अपने देश में अपनाया था। यानी कि पहले की जितनी योजनाएं चल रही, जितना पैसा आपको दिया गया है, जब नया बजट तैयार किया जाएगा तो ये पूरा का पूरा पैसा अगर आपका बचा हुआ है तो वो पैसा लैप्स हो जाएगा और जीरो हो जाएगा और जीरो से आपका दूसरा नया बजट स्टार्ट होगा। इसीलिए आप देखते हैं जैसे ही आपका मार्च अप्रैल आता है तो जो सरकारी आपके ऑफिस होते हैं उनमें तेज़ी से काम शुरू हो जाता है, पंखे लगने शुरू हो जाते हैं, लाइट लग जाएगी, एलईडी लग जाएगी। क्यों? क्योंकि वो पैसा खत्म होने वाला होता है। जब नया बजट बन गया ना तो समझिए ये जितना पैसा बचा होगा ये सारा पैसा लैप्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका शून्य आधारित बजट होता है। उम्मीद करते हैं आपके समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, 2023 तक कितने लोगों को परमवीर चक्र प्रदान किया जा चुका है? तो देखिए 2023 तक 21 लोगों को परमवीर चक्र अब तक प्रदान किया गया है और इन्हीं के नाम पर अंडमान निकोबार में जो द्वीप हैं उनके नाम जो है इक्कीस लोगों को परमवीर चक्र प्रदान किया गया है, उन्हीं के नाम पर रखा जा रहा है। देखिए पराक्रम दिवस 2023 पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के 21 सबसे बड़े अनाम द्वीपों का नाम 21 परमवीर चक्र पुरस्कार विजेताओं के नाम पर रखने की घोषणा की है। ये करंट अफेयर का आपका प्रश्न है। अब धीरे धीरे करंट अफेयर भी अपना स्थान बना रही है और दो से तीन प्रश्न करंट अफेयर के भी पूछे जा रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, भूकंप की तीव्रता को मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? कल भी हमने आपको कराया था भूकंप के बारे में। आज फर्स्ट शिफ्ट में भूकंप से प्रश्न आया है, इस शिफ्ट में दो प्रश्न आपका भूकंप से आया है। अगली आपकी दो तीन चार शिफ्ट तक भूकंप से प्रश्न आएंगे, जिनका अगले दो तीन दिनों में एग्जाम में भूकंप को अच्छे से पढ़ करके जाइए। अब आपका एपी सेंटर पूछा जाएगा, केंद्र क्या है भूकंप का, पहले कौन सी तरंगे भूकंप भूकंप की कौन सी तरंगे पहले पृथ्वी पर पहुंचती हैं, लव वेव्स क्या होती है, ये सब आपको पढ़ करके जाना है, ठीक है। देखिए तो इसका सही आंसर सीस्मोग्राफ हो जाएगा। भूकंप की तीव्रता और अवधि का पता लगाने के लिए सीस्मोग्राफ का इस्तेमाल किया जाता है। इस यंत्र के जरिए धरती में होने वाली हलचल का ग्राफ बनाया जाता है, जिसे सीस्मोग्राफ कहते हैं। इसके आधार पर गणितीय पैमाना यानी कि रिक्टर पैमाना के जरिए भूकंप की तरंगों की तीव्रता, भूकंप का केंद्र, इससे निकलने वाली ऊर्जा का पता लगाया जाता है। तो आपको मुख्य मुख्यतः यह याद रखना है सीस्मोग्राफ के द्वारा भूकंप की तीव्रता को नापा जाता है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्रैफलगर ट्रैफलगर का युद्ध कब हुआ था? ये प्रश्न आपका आज पूछा है, ये आपके विश्व के युद्ध से प्रश्न पूछा गया है। तो कल सुबह वाली वीडियो में ये सारे युद्धों को हम कवर कर लेंगे जो बहुत फेमस फेमस युद्ध हैं, क्योंकि ये प्रश्न हर किसी पे बन नहीं रहे हैं, सबके प्रश्न ये गलत हो रहे हैं, ठीक है। आप अगर Success Junction के साथ जुड़े हैं तो मेरा कर्तव्य है कि मैं आपको दो से तीन या चार नंबर दूसरों से आगे लेकर के चलूँ, तभी Success Junction वालों का सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। देखिए अब 21 अक्टूबर 1805 को ट्रैफलगर का युद्ध हुआ था। किसके किसके बीच में हुआ था तो देख लीजिए। ट्रैफलगर का युद्ध, बैटल ऑफ ट्रैफलगर, ब्रिटिश नौसेना का फ्रांसीसी और स्पेनी मिलीजुली नौसेना के साथ एक एक आक्रामक बेड़े के साथ 21 अक्टूबर 1805 में लड़ा गया एक समुद्री युद्ध था। यानी कि जो ब्रिटिश सेना थी और फ्रांसीसी सेना थी, इनके बीच में यह युद्ध किया गया था। यह एक नौसैनिक युद्ध था। नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बनकर ही संतुष्ट नहीं हुआ, वह समस्त विश्व को जीतने की योजना बनाने लगा, जिसके परिप्रेक्ष्य में ट्रैफलगर का युद्ध हुआ था ब्रिटिश ब्रिटेन के साथ में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, जीडीपी को कितने स्तर पर मापा जाता है या जीडीपी कितने प्रकार की होती है? तो सही आंसर है जीडीपी दो प्रकार की होती है, दो प्रकार के स्तर पर जीडीपी को मापा जाता है। देखिए तो विदित है कि जीडीपी मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक तो नॉमिनल जीडीपी होती है और दूसरी वास्तविक जीडीपी होती है। नॉमिनल जीडीपी क्या है, वास्तविक जीडीपी क्या है, चलिए पूरा समझा देते हैं क्योंकि आगे प्रश्न यहाँ से बनेगा। नॉमिनल जीडीपी की बात करते हैं तो यह चालू कीमतों यानी कि वर्तमान वर्ष की प्रचलित कीमतों में व्यक्त सभी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को मापता है, ठीक है। वहीं वास्तविक जीडीपी नॉमिनल जीडीपी के विपरीत यह किसी आधार वर्ष की कीमतों पर व्यक्त की गई सभी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को बताता है। अब ये सर, ये सर समझ में नहीं आया, ये आप सिंपल लैंग्वेज में समझा दीजिए। देखिए जो आपकी नॉमिनल जीडीपी होती है तो वर्तमान में कितनी, मतलब मान लीजिए 2011 है, ठीक है, तो 2011 को इन्होंने आधार वर्ष बना लिया, तो इसके आधार पर अगर हम वस्तुओं की कीमतों को तय करेंगे तो वो आपकी आपकी वास्तविक जीडीपी कहलाएगी, ठीक है, 2011 के आधार पर हम तय कर रहे हैं। लेकिन अगर हम आज की यानी 2023 के आधार पर तय करते हैं तो उसको हम नॉमिनल जीडीपी कहते हैं। बस इतना सा अंतर है, उम्मीद करते हैं ये अंतर आपके समझ में आ गया होगा। बाकी और भी समझना है तो हमारी जीडीपी वाली वीडियो देख लेना, सर्च कर लेना इकोनॉमिक्स बाय Success Junction, दो तीन वीडियो बनाई है हमने, वो आपके सामने आ जाएगी, अच्छे से पढ़कर जाइए, वहां से प्रश्न बन रहे हैं। इंडिया गेट कहां पर स्थित है? आज देखिए गेटवे ऑफ इंडिया और इंडिया गेट दोनों पूछ लिया है। इंडिया गेट आपका नई दिल्ली में स्थित है। देखिए इंडिया गेट की बात करें तो मूल रूप से अखिल भारतीय युद्ध स्मारक इसको कहा जाता है, किसको? इंडिया गेट को, ठीक है। नई दिल्ली के कर्तव्य पथ पर स्थित 43 मीटर ऊंचा विशाल विशाल साधन है। अब ये कर्तव्य पथ अभी अभी बना है, ठीक है, इसको थोड़ा दिमाग में रखना, कर्तव्य पथ कहाँ पर है, तो जो आपका दिल्ली है जहाँ पर आपकी परेड की जाती है उसे कर्तव्य पथ नाम कर दिया गया है। करंट अफेयर का प्रश्न आगे बन सकता है। 43 मीटर ऊंचा विशाल साधन है। यह स्वतंत्र भारत का राष्ट्रीय स्मारक है जिसे पूर्व में किंग्सवे कहा जाता था। इसका डिजाइन सर एडवर्ड लुटियंस ने तैयार किया था। ये महत्वपूर्ण है आपके लिए, प्रश्न बनेगा कि जो आपका ये गेट है इसका डिजाइन किसने बनाया था, तो एडवर्ड लुटियंस के द्वारा बनाया गया था। दोनों के डिजाइन हमने आपको बता दिए हैं, गेटवे ऑफ इंडिया को किसने तैयार किया था और इंडिया गेट को किसने तैयार किया था। पूरी जानकारी हम आपको देते हैं डीपली से डीपली, जिससे कि आगे प्रश्न बने तो आप कहीं से भी आंसर इसको ढूंढ करके बता सकें और दूसरों से दो से तीन नंबर हमेशा आगे रहें। यह स्मारक पेरिस के आर्किटेक्ट जो ट्रंप है पेरिस में, उससे संबंधित, मतलब उससे थोड़ा जो है आपका प्रेरित है, उसी को देख करके ये बनाया गया है, ठीक है भाई। चलिए वीडियो पसंद आ रहा हो भाई वीडियो को लाइक कर देना, भले ही वीडियो लंबी होती है लेकिन सबसे ज़्यादा प्रश्न सबसे पहले और सबसे ऑथेंटिक प्रश्न, रियल प्रश्न आपके सामने आपका अपना चैनल Success Junction लेकर आता है। कार्य कैसी इकाई है, सदिश इकाई है या फिर अदिश इकाई है? तो कार्य आपकी एक प्रकार की अदिश इकाई है, ठीक है। देखिए कार्य क्या है, तो कार्य में दिशा का अभाव होता है, केवल परिमाण है, मतलब दिशा नहीं होती, केवल परिमाण होता है इसमें, इसलिए यह एक अदिश राशि है। बल और विस्थापन को मिलाकर के कार्य का सूत्र बनाया जाता है, फलस्वरूप कार्य एक अदिश राशि है। अदिश और सदिश राशियों पर प्रश्न डेली बन रहे हैं और हम अपने एग्जाम एनालिसिस में इसकी संपूर्ण जानकारी आपको पिछले दो एग्जाम एनालिसिस में हमने दी थी, ठीक है। आज दो प्रश्न यहाँ से बने हैं।
आगे बढ़ते हैं, कौन सा जो नृत्य है वो राजस्थान से संबंधित नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा ब्रज नृत्य आपके ऑप्शन में दिया गया था, यह नृत्य राजस्थान का नहीं है। बाकी आपके ऑप्शन में गणगौर दिया गया था, पनिहारी दिया गया था, ये सारे राजस्थान के नृत्य हैं। चलिए राजस्थान के कुछ नृत्य देख लेते हैं। तो कालबेलिया पूछा जा चुका आपके MP POLICE में, यह भी राजस्थान का है। भवई भी राजस्थान का है। गणगौर, पनिहारी आज दिया गया था ऑप्शन में। कच्छी घोड़ी, गैर नृत्य, चारी, कठपुतली नृत्य, ये सारे के सारे राजस्थान के प्रमुख नृत्य हैं। ब्रज नृत्य जो है वो आपका जो है उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, विस्थापन कैसी इकाई है? आज आपके सदिश और सदिश से दो प्रश्न पूछे गए हैं। तो विस्थापन आपकी सदिश इकाई है। देखिए विस्थापन की बात करते हैं, विस्थापन एक सदिश राशि है। जब कोई वस्तु एक बिंदु P से दूसरे बिंदु Q तक किसी भी पथ से होते हुए गति करती है तो इस विस्थापन का परिमाण उन दोनों बिंदुओं के मध्य की निम्नतम दूरी होगी। जैसे आपने वो निकाला पाइथागोरस की प्रमेय, जैसे मान लीजिए यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी निकालनी है तो निम्नतम दूरी क्या होगी? ये सीधी दूरी जो है वो निम्नतम दूरी होती है, तो यही निम्नतम दूरी आपकी विस्थापन कहलाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सोडियम क्लोराइड का सूत्र पूछा गया था, NaCl जो है वो सोडियम क्लोराइड का सूत्र होता है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है, हम थोड़ा सा स्पीड बढ़ाने वाले हैं। NaCl के बारे में ज़्यादा बताने की जरूरत है नहीं, साधारण नमक को NaCl कहते हैं, ठीक है। भूकंप को तीव्रता के मापने वाला जो आपकी स्केल है वो क्या कहलाता है? तो रिएक्टर स्केल कहलाता है, जिससे हम भूकंप की तीव्रता को मापते हैं। भूकंप की तीव्रता मापने के लिए मर्केली स्केल का प्रयोग प्रयोग किया जाता है। मर्केली स्केल कहने या फिर रिक्टर स्केल कहले एक ही बात होती है। जबकि भूकंप का परिमाण मापने के लिए रिक्टर स्केल का उपयोग किया जाता है। रिक्टर स्केल की माप जीरो से दस तक होता है, ये आपको याद रखना है, आगे प्रश्न बन सकता है। किस रेशे में आग पकड़ने की संभावना सबसे कम होती है? तो सूत में आग पकड़ने की संभावना सबसे कम होती है। सूत में पॉलिस्टर, नायलॉन, टेरिकॉट की अपेक्षा आग पकड़ने की क्षमता कम होती है, ये आपके ऑप्शन में भी दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, सीधे मैथ की ओर चलते हैं और थोड़ा सा स्पीड को तेज करते हैं। मैथ की बात करें तो एक दो तीन चार से लेकर के चालीस तक संख्या दी गई थी डॉट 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 करके। फिर पूछा था पूर्ण वर्ग संख्या होने की प्रायिकता क्या होगी, तीन बटे बीस इसका जो है आंसर आ रहा था। प्रायिकता से यह प्रश्न आज पूछा गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ट्रेन की चाल मीटर प्रति सेकंड में दी गई थी और किलोमीटर प्रति घंटा में आपको बदल करके बताना था, पाँच बटे अठारह गुणा करके आप इसका आंसर निकाल देते, ठीक है। अगला प्रश्न है, दो सौ अस्सी रुपये लड़के और लड़कियों में बांटे जाने थे, लड़की नहीं लड़के और लड़कियों में बांटे जाने थे, रेशियो दिया हुआ था, इसका आंसर भी आप आसानी से निकाल सकते थे, ठीक है। चलिए बाकी बॉडमास से तीन प्रश्न पूछे गए हैं, एल्जेब्रा से दो प्रश्न पूछे गए हैं और एक ही फॉर्मूला काम कर रहा है, A cube plus B cube plus C cube, इस फॉर्मूला की बात करें या फिर A plus B plus C का होल क्यू, इस पर जो है प्रश्न आपके बन रहे हैं, तो इसको आपको देख करके जाना है और प्रश्न लगाकर जाने हैं। एक प्रश्न पार्टनरशिप से, करनी से तीन प्रश्न बने थे और थोड़े से कैलकुलेटिव टाइप के प्रश्न करनी से बन रहे हैं, घातांक और करनी के प्रश्नों की संख्या बढ़ रही है। एलसीएम एचसीएफ से दो प्रश्न, परसेंटेज से तीन से चार प्रश्न आपके पूछे गए हैं, सीआई से चार प्रश्न पूछे गए हैं और अंतर वाले प्रश्न भी आ रहे हैं और चार वर्ष तक का सीआई आपसे निकालने को बोल रहा है। एसआई से दो प्रश्न बिल्कुल सिंपल लेवल के बने हैं। प्रॉफिट लॉस से तीन से चार प्रश्न, दो प्रश्न सिंप्लीफिकेशन से, मिक्सचर और एलिगेशन से प्रश्नों की संख्या बढ़ रही है, तीन प्रश्न मिक्सचर एलिगेशन से है, दो प्रश्न आयु के पूछे गए थे, अभी तक एक एक पूछ रहा था, इस शिफ्ट में दो प्रश्न आयु के बढ़े हैं, आगे इनके प्रश्नों की संख्या बढ़ सकती है एज वाले, ठीक है। मेंसुरेशन से दो प्रश्न थे, एक प्रश्न आपका व्रत से पूछा गया था और व्रत के सूत्र के ऊपर ही जो है ये प्रश्न पूछा गया था। एवरेज के दो प्रश्न और रेशियो के दो प्रश्न आज आपके पूछे गए थे, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं रीजनिंग में क्या परिवर्तन हुआ। देखिए तो रीजनिंग में कोई खास परिवर्तन नहीं है। घड़ी के चार प्रश्न हैं, कोडिंग डिकोडिंग के पाँच से छः प्रश्न हैं और घड़ी में ये तीनों तरह के प्रश्न आए थे। एक तो मिरर में घड़ी की क्या क्या टाइम हो रहा है, एंगल कितना बन रहा है और दिशा परीक्षण, इन तीनों पर आधारित प्रश्न पूछे जा रहे हैं। मैथमेटिकल ऑपरेशन से दो से तीन प्रश्न हैं, इसकी संख्या आगे बढ़ सकती है। मैथमेटिकल ऑपरेशन की वो आप चिन्हों को परिवर्तित कर देते हैं, प्लस को माइनस, माइनस को प्लस, गुणा को भाग कर दें तो क्या होगा, ठीक है, ऐसे वाले। सिटिंग अरेंजमेंट के दो प्रश्न आपके बढ़े हैं, सिंपल लेवल के डायरेक्शन से दो से तीन प्रश्न हैं। आइदर और और नाइदर नॉर से यदि तो वाले प्रश्न जो हैं दो आज आपके पूछे गए हैं, सुबह वाली शिफ्ट में भी यही पूछा गया था, ठीक है। मिसिंग लेटर से तीन प्रश्न हैं, दो प्रश्न आपके रैंकिंग से बन रहे हैं। वाटर मिरर में से प्रश्नों की संख्या कम हो रही है, तीन प्रश्न पूछे गए हैं, लेकिन आपके त्रिभुज काउंटिंग की प्रश्नों की संख्या बढ़ रही है। कल तीन प्रश्न पूछे जा रहे थे, आज चार से पांच प्रश्न काउंटिंग ऑफ फिगर त्रिभुज से पूछे जा रहे हैं, ठीक है। नंबर सीरीज की बात करें, दो प्रश्न आपके नंबर सीरीज से हैं। अल्फ़ाबेट सीरीज की संख्या बढ़ रही है, पांच प्रश्न आपके अल्फ़ाबेट सीरीज से पूछे गए हैं, तो इसकी प्रैक्टिस करके जाइए। ए बी सी डी को अच्छे से याद कर लीजिए, ए बी सी डी का उल्टा क्या होता है इसको याद कर लीजिए, ठीक है। नंबर सीरीज से वही प्लस एक, प्लस दो, इस पर आधारित प्रश्न आ रहे हैं, प्लस तीन, प्लस पाँच, विषम संख्या, सम संख्या, इनका अंतर, ऐसे जो है नंबर सीरीज पे प्रश्न आ रहे हैं, आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। सुबह आपका सिलोलिज्म एक भी प्रश्न नहीं था, इस शिफ्ट में एक प्रश्न सिलोलिज्म का है और सुबह आपके कथन एवं कारण के भी एक भी प्रश्न नहीं थे, इस शिफ्ट में दो प्रश्न कथन एवं कारण के बढ़े हैं, तो थोड़ा बहुत पैटर्न वेरी कर रहा है, ठीक है। लगातार एग्जाम एनालिसिस देखते रहिए, तभी आपको पता चल पाएगा कि आग, अगले दो तीन दिनों में क्या क्या पूछा जाने वाला है, ठीक है। बाकी ओवरऑल की बात करें तो जीके जीएस के 22 प्रश्न हैं, साइंस के 14 प्रश्न हैं, मैथ के 30 प्रश्न लगभग पूछे गए हैं और रीजनिंग के 34 प्रश्न पूछे गए हैं। कुल मिलाकर के आपके 100 प्रश्न हो गए हैं, इस तरह से आपके पूछे गए हैं। आज के टॉप फाइव स्कोर की बात कर लेते हैं तो टॉप फाइव स्कोर में आज का टॉप फाइव स्कोर है 80, 78, 76, 72 और 70, ठीक है। और ये बहुत कम लोगों के नंबर आ रहे हैं, ऐसे ऐसा मत घबरा जाना कि सबके ऐसे नंबर आ रहे हैं। हमने 20-20 और 30-30 नंबर वालों के भी नंबर सुने हैं, ठीक है, 20-30 नंबर भी आ रहे हैं, ठीक है, तो ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। कट ऑफ की बात करते हैं तो इस शिफ्ट का कट ऑफ आपका 72 के आसपास जाने वाला, 70 से 72 के आसपास जिसके भी नंबर हैं, अपने फिजिकल की तैयारी आप लोग शुरू कर सकते हैं, ठीक है। आपका आप अगर एग्जाम देकर आए हैं, कितने नंबर हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। सजेशन की बात कर लेते हैं तो बुक्स के दो प्रश्न इसमें ही पूछे गए थे, पर पता नहीं चल पाया कौन से प्रश्न थे, तो बुक्स की वीडियो आपको देख करके जाना है। पादप जगत को आपको पढ़ करके जाना है क्योंकि यहीं से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और कृषि वाली वीडियो हमने कल बना दी है, फसलें और उनके रोग और जो है कृषि, ठीक है, इसकी वीडियो हमने कल बना दी है, तो उसको आपको देख करके जाना है। काउंटिंग ऑफ फिगर से प्रश्न पूछे जा रहे हैं और इकोनॉमिक्स के प्रश्न भी बन रहे हैं, तो इकोनॉमिक्स वाली वीडियो आपको देख करके जाना है। Economics by success junction search कर लेना। करंट अफेयर भी थोड़ा बहुत आपको देख करके जाना है, मेन मेन टॉपिक। वैसे कल हम विश्व के जो युद्ध वगैरह हैं उनकी वीडियो लेकर के आने वाले हैं, ठीक है। चलिए टेलीग्राम की बात कर लेते हैं तो हमारा Success Junction Telegram चैनल है, यहाँ पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी और पुरानी सारी पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। स्टडी मटेरियल हमारा एक और टेलीग्राम चैनल है Success Junction Live, यहाँ पर आपको फ्री में स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाता है। ये एक तरह का डिस्कस ग्रुप है, आपको कोई भी जानकारी लेनी है, कुछ भी पूछना, कोई भी आपका कन्फ्यूजन है, आप इसमें जो है पूछ सकते हैं। लगभग बारह पंद्रह सौ लोग इसमें जुड़े हुए हैं, तो सारे MP POLICE वाले हैं, तो आपका कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा, ठीक है। बाकी फ्री में स्टडी मटेरियल भी यहीं पर प्रोवाइड कराया जाता है, जैसे कि आपका राकेश यादव सर की किताब हो गई, हाँ, उसके बाद में आदित्य पटेल सर की किताबें हो गई, एम पी जी की हो गई, किरण की किताबें हो गई, नीतू मैम की इंग्लिश किताब हो गई, ये सब आपको यहाँ पर पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगी। और पटवारी, आबकारी, वन रक्षक तीनों के पेपर, तीनों की आंसर की एक साथ में आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब भाई इतनी सुविधा आपके लिए कर दी है, अब एक काम आप कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने उन सभी मित्रों के पास में जिनका आगे एग्जाम होने वाला है। और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आपको जरूर दबा लेना है, क्योंकि लगातार बारह सितंबर तक हम इसी तरह से आपका एग्जाम कराने वाले हैं और आगे की जो भी वैकेंसी आने वाली है उनके बारे में जानकारी भी आपको देते रहेंगे। साथ ही साथ में फिजिकल की भी आपको प्रैक्टिस कराने वाले हैं, यानी कि हम थोड़ा एकेडमी वगैरह में जाएंगे, वहाँ पर आपको फिजिकल की वीडियो भी लेकर के आएंगे। अगली किसी भी शिफ्ट में आपका एग्जाम है, निवेदन है आपसे अपने प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three पर अपने नाम के साथ में जरूर से जरूर सेंड कीजिए। भाई टू एक्स की स्पीड हो गई, ठीक है, क्योंकि हम आपका समय ज़्यादा बर्बाद नहीं करना चाहते, ठीक है। बीस इक्कीस मिनट के अंदर पूरा आपको कंप्लीट एनालिसिस दे देते हैं। इसी बात पर लाइक कर दीजिए। मिलते हैं थर्ड शिफ्ट के एग्जाम एनालिसिस में, जो कि आपकी साढ़े चार से साढ़े छः बजे तक है। साढ़े छः बजे खत्म होगी, साढ़े सात तक हमारे पास प्रश्न आ जाएंगे और आठ बजे तक आपके पास में वीडियो पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं शाम वाली शिफ्ट में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।